बॉलीबूड एक्टरे स्वराभासकर इन्दिनों ने शादी को लेकर चर्चा में बनी हुई है समाजवादी पार्टी के नेता फहद एहमद के साथ हाली में शादी कर स्वराभासकर ने जम कर सुर्खियां बटोरी है दूसरी और एहमत के साथ शादी को लेकर स्वराभासकर आलोचिकों के निशाने पर भी आ गई है कई लोगों ने सूटकेस, फ्रिज, धर्मान्तरण और नाजायच जैसे कई अर्थों का इस्तेमाल कर स्वराभासकर की खिचाई की हाला कि सूरा हर किसी को तो नहीं लेकिन कई लोगों को तावर तोड रिस्पॉंस भी कर रही है वो खुद का मजाग बनते हुए देखने वालों में से नहीं है उन्होंने हर बार साबित किया है कि इस बार भी वो ऐसा ही कर रही है हाल ही में सूरा ने अब एक नए ट्वीट में अपने लिए नफरत करने वालों पर कटाक्ष किया है सूरा भासकर ने अपने कोर्ट मेरिज की नए तस्वीरों को शेर करते हुए ट्वीट किया नफरत करने वाले सूटकेस, फ्रिज, नाजायज, धर्मांत्रण, बलाह, बलाह, बलाह तस्वीरों में सूरा और फहाद को एक साथ खुश देखा जा सकता है क्योंकि वे आधिकारी को रूप से पति-पत्नी बन गए है इस जोड़े को अपने जश्न के दोरान गले मिलते और मुस्कुराते हुए देखा जा सकता है फैद को सुरा की मा इराभासकर को गले लगाते हुए भी देखा जा सकता है जो उनके चेहरे पर एक बड़ी मुस्कान बिखेरती नजर आ रही है बता दे कि 16 फरवरी को सुरा ने अपने सोशल मीडिया एकाउंट्स पर अपने और अपने पती वाले एक वीडियो के साथ खबर शेयर की और लिखा कभी-कभी आप दूर तक किसी ऐसी चीज को खोशते हैं जो आपके ठीक बगल में थी हम प्यार की तलाश में थे लेकिन हमें पहले दोस्ती मिली और फिर हमने एक दूसरे को पाया मेरे दिल में आपका स्वागत है फहद एह अराजक है लेकिन यह आपका है वहीं फहद ने उनके पोश्ट को रिट्वीट किया और जवाब दिया मुझे कभी नहीं पता था कि अराजकता इतनी सुन्दर हो सकती है मेरा हाथ थामने के लिए धन्यवाद नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूस 24